जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का संपूर्ण जीके जीएस चैनल पर। साथियों, अभी के क्लास में हम लोग देखेंगे बिहार एसएससी की जो नई भर्ती निकल करके आई हुई है इंटर लेवल की, उसकी हम लोग अभी के क्लास में प्रैक्टिस सेट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो है Eduteria पब्लिकेशन का ये बुक है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं बीएसएससी यहाँ पर सेकंड नंबर में दिया गया है। बीएसएससी के लिए तो बहुत ही ज़्यादा ये महत्वपूर्ण बुक है। और साथ ही साथ आप लोग को बता दें कि बिहार स्पेशल ये क्लास होने वाला है, इसलिए हमारे भाइयों, क्योंकि देखिए बिहार में ज़्यादातर एनसीईआरटी पर ही आधारित प्रश्न पूछे जाते हैं। आप लोग यहाँ पर थर्ड पॉइंट में नीचे देख सकते हैं, एनसीईआरटी पर ही आधारित यहाँ पर टोटल इस बुक में क्वेश्चन दिए गए हैं। तो जो भी बच्चे बिहार में जितने भी फॉर्म भरे हैं, या चाहे वो बिहार एसएससी हो या बिहार पुलिस हो या बिहार दरोगा हो, सभी बच्चे ये क्लास कर, कर सकते हैं। सभी के लिए ये क्लास महत्वपूर्ण साबित होगा। तो हम लोग अभी के क्लास में देखेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 21 को। Eduteria पब्लिकेशन का ये जो बुक है 5000 प्लस बहुमूल्य प्रश्न, इसका हम लोग 21 नंबर प्रैक्टिस सेट को अभी के क्लास में कवर करेंगे। हम लोगों ने 20 तक पहले कवर कर लिया है प्रैक्टिस सेट को। जो भी बच्चे चैनल पर नए हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के पहले के सभी क्लासेस को वॉच कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का हम लोग अपना 21 नंबर प्रैक्टिस सेट। पहला नंबर क्वेश्चन है, परिवार नियोजन कार्यक्रम को किस पंचवर्षीय योजना के दौरान लागू किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान परिवार नियोजन कार्यक्रम को लागू किया गया था। Option number B right answer हो जाएगा चौथी। परिवार नियोजन कार्यक्रम चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान लागू किया गया था। Next question, second number question, सर्वप्रथम खाद्यान्नों पर न्यूनतम समर्थन मूल्य को किस वर्ष शुरू किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा 1964 में शुरू किया गया था। ऑप्शन नंबर सी 1964 में शुरू किया गया था। सर्वप्रथम खाद्यान्नों पर न्यूनतम समर्थन मूल्य को 1964 में शुरू किया गया था। Option number C right answer हो जाएगा। Next question, third number question, सुंदरी वृक्ष निम्नलिखित में से किसकी एक विशेष प्रकार की वनस्पति है? सही आंसर हो जाएगा ज्वारीय वन की। Option number D right answer हो जाएगा। सुंदरी वृक्ष जो है ज्वारीय वन की एक विशेष प्रकार की वनस्पति है। Option number D right answer हो जाएगा। Next question, four number question, कौन सा पर्वत हिमालयी श्रृंखला का भाग है? कौन सा पर्वत हिमालयी श्रृंखला का भाग है? सही आंसर हो जाएगा, देखिए यहाँ पर हिंदू कुश जो है यह हिमालयी श्रृंखला का भाग है। फिर काराकोरम पर्वत हिमालयी श्रृंखला का ही भाग है। कुनलुन पर्वत भी हिमालयी श्रृंखला का ही भाग है। राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। Option number D right answer हो जाएगा इनमें से सभी। Next question, five number question, क्षारीय मृदा को भारत में अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए क्षारीय मृदा को भारत में कल्लर नाम से जाना जाता है। Option number C right answer हो जाएगा, भारत में कल्लर नाम से जाना जाता है। Next question, six number question, निम्नलिखित में से कौन एक एशिया एवं यूरोप के मध्य सीमा नहीं बनाते हैं? देखिए पूछ रहा है सीमा नहीं बनाते हैं, तो देखिए यूराल पर्वत जो है यह एशिया एवं यूरोप के मध्य में सीमा बनाते हैं, ठीक है, यूराल पर्वत बनाते हैं। कैस्पियन सागर भी बनाता है, काकेशस पर्वत भी बनाता है। तो देखिए स्वेज नहर जो है स्वेज नहर नहीं बनाता है। Option number D right answer हो जाएगा स्वेज नहर। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको एक बार फिर से पढ़ लीजिए। कह रहा था एशिया एवं यूरोप के मध्य में कौन सीमा नहीं बनाते हैं, तो स्वेज नहर सीमा नहीं बनाता है। याद रखिएगा एशिया एवं यूरोप के मध्य में स्वेज नहर सीमा नहीं बनाता है। Next question seven number question, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित दर्रा है। तो देखिए सर्वाधिक ऊंचाई पर नाथुला दर्रा स्थित है। Option number C right answer, Nathula दर्रा सर्वाधिक ऊंचाई पर नाथुला दर्रा स्थित है। Option number C right answer. Next question eight number question, निम्नलिखित में से कौन सा नगर भूमध्य रेखा के सबसे निकट है? कौन सा नगर भूमध्य रेखा के सबसे निकट यानी कि पास में है? सही आंसर हो जाएगा Singapore. Option number D right answer Singapore. Singapore जो है यह भूमध्य रेखा के सबसे निकट है। Option number B right answer. Next question nine number question, IUCN का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए IUCN का जो मुख्यालय है यह स्विट्जरलैंड में स्थित है। Option number B right answer हो जाएगा स्विट्जरलैंड में स्थित है। Next question ten number question कह रहा है रामसर संधि पर भारत ने किस वर्ष हस्ताक्षर किए थे? तो देखिए रामसर संधि पर भारत ने 1 फरवरी उन्नीस सौ बिरासी को हस्ताक्षर किए थे। Option number C right answer हो जाएगा रामसर संधि पर भारत ने 1 फरवरी उन्नीस सौ बिरासी को हस्ताक्षर किए थे। Next question eleven number question कह रहा है वातावरण के जैविक एवं अजैविक घटकों की अंतः क्रिया से विकसित तंत्र को क्या कहा जाता है? सही आंसर हो जाएगा पारिस्थितिकी तंत्र कहा जाता है। Option number C right answer पारिस्थितिकी तंत्र। वातावरण के जैविक एवं अजैविक घटकों की अंतःक्रिया से विकसित तंत्र को पारिस्थितिकी तंत्र कहा जाता है। Next question twelve number question कह रहा है रामसर सूची में सूचीबद्ध डिपोर झील किस राज्य में है? सही आंसर हो जाएगा डिपोर झील जो है असम राज्य में है। Option number A right answer Assam राज्य में है। Next question thirty number question कह रहा है अनुसूचित क्षेत्रों तथा अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन का नियंत्रण के बारे में उपबंध संविधान के किस अनुसूची में शामिल है? राइट आंसर हो जाएगा पांचवी अनुसूची में शामिल है। Option number C right answer हो जाएगा पांचवी अनुसूची। अनुसूचित क्षेत्रों तथा अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन का नियंत्रण के बारे में उपबंध संविधान के पांचवी अनुसूची में शामिल है। Option number C right answer हो जाएगा पांचवी अनुसूची। Next question forty number question, सूची वन को सूची टू के साथ सुमेलित कीजिए। देखिए एक साइड सूची वन है, एक साइड सूची टू है, इसको मैच करके राइट आंसर बतलाना है। तो देखिए हम लोग इसको मैच किया जाए, कह रहा है मौलिक अधिकार, तो मौलिक अधिकार जो है भारतीय संविधान का भाग थ्री हो जाएगा। यहाँ पर एक साइड आंसर नोट कर लीजिए। थर्ड नंबर फिर कह रहा है मौलिक कर्तव्य, तो देखिए मौलिक कर्तव्य भारतीय संविधान का भाग फोर क में हो जाएगा, फोर क या फिर फोर ए रहे, फोर क या फिर फोर ए रहे, एक ही बात है, ठीक है, इसको याद रखिएगा आप लोग। थ्री फोर हो गया। उसके बाद निर्वाचन जो है, तो निर्वाचन का हो जाएगा भारतीय संविधान का भाग फिफ्टीन, यहाँ पर देख लीजिए टू नंबर। फिर हो गया लास्ट में बच रहा है एक ही हम लोग का आपात उपबंध, तो आपात उपबंध का हो जाएगा भारतीय संविधान का भाग एटीन, यानी कि एक नंबर। राइट आंसर निकल कर आ गया थ्री फोर टू वन। देखिए थ्री फोर टू वन किसमें है, सही आंसर ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, three four two one option number D right answer हो जाएगा। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है, भारत की संसदीय शासन प्रणाली एवं ब्रिटेन की संसदीय शासन प्रणाली में मुख्य अंतर क्या है? राइट आंसर हो जाएगा, देखिए मुख्य अंतर न्यायिक समीक्षा है, option number A right answer हो जाएगा न्यायिक समीक्षा है। भारत की संसदीय शासन प्रणाली एवं ब्रिटेन की संसदीय शासन प्रणाली में मुख्य अंतर न्यायिक समीक्षा है, option number A right answer हो जाएगा। Next question sixty number question, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन विधायक सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है? सही आंसर हो जाएगा, देखिए अनुच्छेद फोर्टीन लगाता है। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में कह रहा था, तो देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद फोर्टीन में विधायक सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है, option number four C right answer हो जाएगा अनुच्छेद fourteen. Next question seventy number question, राज्य मंत्रिपरिषद निम्न में से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? राज्य मंत्रिपरिषद निम्न में से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, option number A right answer हो जाएगा विधानसभा। नेक्स्ट क्वेश्चन एटी नंबर क्वेश्चन, एक व्यक्ति ग्राम पंचायत का चुनाव लड़ना चाहता है, उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए? सभी को पता होगा, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, इक्कीस वर्ष या फिर उससे ज्यादा होना चाहिए, option number C right answer हो जाएगा। न्यूनतम याद रखेगा कि इक्कीस वर्ष होना चाहिए, उससे ज्यादा कितना भी कोई कोई उसका मतलब नहीं है, ज्यादा कितना भी हो सकता है। एक व्यक्ति ग्राम पंचायत का चुनाव लड़ना चाहता है, उसकी उम्र इक्कीस वर्ष या फिर उससे ज्यादा होनी चाहिए। Next question ninety number question, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन द्वारा पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? राइट आंसर हो जाएगा इसका तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा, option number A right answer. तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिया गया है। Next question twenty number question, भारतीय संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय का मूल अधिकार नहीं है? देखिए ध्यान दीजिएगा, कह रहा है भारतीय का मूल अधिकार नहीं है। सही आंसर हो जाएगा देखिए अपना शिक्षण संस्थान बनाने पर प्रतिबंध, ये जो है यह भारतीय का मूल अधिकार नहीं है। Option number D right answer हो जाएगा अपना शिक्षण संस्थान बनाने पर प्रतिबंध। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, यानी कि सही दिया गया है, इन चारों में से कौन सा कथन सत्य दिया गया है? तो देखिए वित्त आयोग संवैधानिक निकाय है, हाँ ये सत्य दिया गया है। फिर वित्त आयोग को संसद नियुक्त करती है, गलत है। वित्त आयोग में पांच सदस्य होते हैं, ये भी गलत है। इनमें से सभी सत्य, ये भी गलत है। राइट आंसर जगह केवल one, option number A right answer. Next question twenty two number question, निम्नलिखित में से कौन सी समिति सीएजी, सीएजी के ऑडिट रिपोर्ट की जांच करती है? राइट आंसर हो जाएगा कौन सी समिति पूछ रहा है, तो देखिए लोक लेखा समिति होगा। Option number B right answer. लोक लेखा समिति जो है यह सीएजी के ऑडिट रिपोर्ट की जांच करती है। Option number B right answer. Next question 23 number, Kalokhari को अपनी राजधानी किस शासक ने बनाया था? तो देखिए कलोखरी को जो है जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने अपनी राजधानी बनाया था। कलोखरी को जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने अपनी राजधानी बनाया था। Option number A right answer. Next question 24 number question, Sayyid वंश का संस्थापक कौन था? तो देखिए सैयद वंश का संस्थापक खिज्र खां था। याद रखिएगा ये क्वेश्चन भी आई है, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछ चुका है। सैयद वंश का संस्थापक कौन था? तो खिज्र खां था। Option number A right answer. 25 number question है, किस मुगल शासक के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहा जाता है? किस मुगल शासक के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहा जाता है? सही आंसर हो जाएगा Shahjahan. Option number B right answer हो जाएगा शाहजहां। शाहजहां मुगल शासक के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहा जाता है। Option number B right answer Shahjahan. Next question 26 number question, Param Bhagavat की उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? तो देखिए परम भगवत की उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक समुद्र गुप्त था। Option number D right answer Samudra Gupta था। नेक्स्ट क्वेश्चन 27 नंबर, शतपथ ग्रंथ किस वेद का ब्राह्मण ग्रंथ है? राइट आंसर हो जाएगा शतपथ ग्रंथ जो है यह यजुर्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ है। Option number B right answer हो जाएगा Yajurveda. Next question 28 number, Vishnu Purana किस वंश से संबंधित है? तो देखिए विष्णु पुराण जो है यह मौर्य वंश से संबंधित है। Option number A right answer. 29 number question है, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा हमारे भाइयों, वीवीआई क्वेश्चन है, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, एक बार नहीं कई बार ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो उस समय भारत का गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स था। Option number A right answer Warren Hastings था। नेक्स्ट क्वेश्चन 30 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, यानी कि कौन इनमें से गलत दिया गया है इन चारों में से? तो देखिए नौसेना का विद्रोह 1986 ईस्वी सही है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन 1934 ईस्वी सही है, बरदौली सत्याग्रह 1928 सही है, पूना पैक्ट 1931 यही गलत है। राइट आंसर हो जाएगा, देखिए कह रहा था कौन सा गलत है, तो ऑप्शन नंबर डी गलत है, पूना पैक्ट 1931 नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 31 नंबर क्वेश्चन, कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम गाया गया था? सही आंसर हो जाएगा कांग्रेस के बारहवां अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम गाया गया था। याद रखिएगा वीवीआई क्वेश्चन है हमारे भाइयों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन 32 नंबर, समाचार दर्पण पत्रिका के संस्थापक कौन थे? समाचार दर्पण पत्रिका के संस्थापक विलियम कैरी थे। याद रखिएगा option number D right answer, Samachar Darpan पत्रिका के संस्थापक विलियम कैरी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन 33 नंबर, पर्वतों पर आच्छादित हिम सूर्य की गर्मी द्वारा एक साथ न पिघलने का क्या कारण है? सही आंसर हो जाएगा एक साथ न पिघलने का कारण पूछ रहा है, तो यह सूर्य से प्राप्त अधिकांश ऊष्मा को परावर्तित कर देती है। Option number B right answer हो जाएगा। पर्वतों पर आच्छादित हिम सूर्य की गर्मी द्वारा एक साथ न पिघलने के कारण यह है कि यह सूर्य से प्राप्त अधिकांश ऊष्मा को परिवर्तित कर देती है। Option number B right answer. 34 number question हम लोग का, रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेटर खाद्य पदार्थों को खराब होने से बचाते हैं क्योंकि, तो देखिए रेफ्रिजरेटर खाद्य पदार्थों को खराब होने से बचाते हैं क्योंकि इसमें, क्योंकि इसके न्यून तापमान पर जीवाणु और फफूंदी निष्क्रिय होते हैं। Option number D right answer हो जाएगा। रेफ्रिजरेटर खाद्य पदार्थों को खराब होने से बचाते हैं क्योंकि इसके न्यून यानी कि कम तापमान पर जीवाणु और फफूंदी निष्क्रिय होते हैं। Option number D right answer. 35 number question है, गुरुत्वाकर्षण बल निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे कम होता है? सही आंसर हो जाएगा विषुवत रेखा पर सबसे कम होता है। गुरुत्वाकर्षण बल जो है यह विषुवत रेखा पर सबसे कम होता है। Option number A right answer. Next question 36 number question, कपड़ों पर लगे हल्दी के दाग पर जब क्षारीय प्रवृत्ति वाला साबुन रगड़ते हैं तब उस धब्बे का रंग भूरा या फिर लाल हो जाता है, ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा जो है हल्दी एक प्राकृतिक सूचक है इसीलिए होता है। ठीक है, option number C right answer हो जाएगा। कपड़ों पर लगे हल्दी के दाग पर जब क्षारीय प्रकृति वाला साबुन रगड़ते हैं तब उस धब्बे का रंग जो है भूरा या फिर लाल हो जाता है, ज्यादातर लाल ही होता है। ठीक है, तो ऐसा क्यों होता है? सही आंसर हल्दी एक प्राकृतिक सूचक है इसीलिए होता है। Option number C right answer. Next question 37 number, fluorescent, fluorescent tube में साधारणतः कौन सा पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? सही आंसर हो जाएगा कौन से पदार्थ का पूछ रहा है, तो देखिए पारा वाष्प एवं आर्गन का उपयोग किया जाता है। Option number D right answer. Fluorescent, fluorescent tube में साधारणतः पारा वाष्प एवं आर्गन का प्रयोग किया जाता है। Option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 38 नंबर, निम्नलिखित में से कौन टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करता है? तो देखिए टिंडल प्रभाव को जो प्रदर्शित करता है वो दूध और पानी का मिश्रण होता है। Option number A right answer, दूध और पानी का मिश्रण टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करता है। Option number A right answer. Next question 39 number, DNA में कौन सी शर्करा पाई जाती है? तो देखिए डीएनए में आप सभी को मालूम होना चाहिए, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा है। ठीक है, डीएनए में कौन सी शर्करा पाई जाती है? तो डी ऑक्सीराइबोज, डी ऑक्सीराइबोज जो है यह डीएनए में शर्करा पाई जाता है। डीएनए में डी ऑक्सीराइबोज शर्करा पाया जाता है, याद रखिएगा। Option number B right answer. Next question 40 number, केवल पादप कोशिकाओं में पाए जाने वाले कोशिकांक निम्न में से कौन है? सही आंसर हो जाएगा केवल पादप कोशिकाओं में पाए जाने वाले पूछ रहा है, सही आंसर प्लेस्टिड हो जाएगा, option number A right answer. केवल पादप कोशिकाओं में पाए जाने वाले कोशिकांक जो है प्लेस्टिड है, option number A right answer plastid है। नेक्स्ट क्वेश्चन 41 नंबर, जीवाणुओं की कोशिका भित्ति निम्नलिखित में से किसकी बनी होती है? तो देखिए जीवाणुओं की जो कोशिका भित्ति है वह निम्नलिखित में से किससे बनी होती है? तो हो जाएगा आपका पेप्टिडोग्लाइकन से बनी होती है, option number D right answer. Next question 42 number करा है कार्बोहाइड्रेट उपापचय को निम्नलिखित में से किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? सही आंसर हो जाएगा इंसुलिन के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। कार्बोहाइड्रेट उपापचय को इंसुलिन के द्वारा नियंत्रित किया जाता है, option number A right answer insulin. Next question 43 number, निम्नलिखित में से सबसे अधिक जंतु किस संघ में पाया जाता है? तो सबसे अधिक जंतु जो है वह ऑर्थोपोड में पाया जाता है, option number A right answer हो जाएगा। ऑर्थोपोड में सबसे अधिक जंतु पाया जाता है, option number A right answer. Next question 44 number, मानव शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है। मानव शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि अग्नाशय है, याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाइयों, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आप लोग अलग एक नोट्स बनाइए और सारे क्वेश्चन को अलग एक छांटते रहिएगा, ठीक है। मानव शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि कौन सी है? तो अग्नाशय है, option number C right answer. Next question 45 number, Rutherford के परमाणु मॉडल की त्रुटियों को दूर किसने किया था? राइट आंसर हो जाएगा नील्स बोर ने किया था, option number B right answer. Rutherford के परमाणु मॉडल की त्रुटियों ऋणियों को दूर किसने किया था? तो नील्स बोर ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन 46 नंबर, अल्कोहल से ईथर बनाने की विधि में उत्प्रेरक के रूप में निम्न में से किसका उपयोग या फिर प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा गर्म एलुमिना का प्रयोग किया जाता है। अल्कोहल से ईथर बनाने की विधि में उत्प्रेरक के रूप में गर्म एलुमिना का प्रयोग किया जाता है, option number A right answer. Next question 47 number, साबुन जी, साबुन ग्रीज को किस विधि के द्वारा अलग करता है या फिर हटाता है? तो साबुन जो है ग्रीज को किस विधि के द्वारा अलग करता है या फिर हटाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा पायसीकरण के द्वारा हटाता है, option number A right answer. साबुन ग्रीज को जो है पायसीकरण के द्वारा अलग करता है, option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 48 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? यानी कि कौन जो है इन चारों में से गलत दिया गया है, यानी सही सुमेलित नहीं है। तो देखिए इसका जो हो जाएगा, कह रहा है पहला नंबर ओलियो की शाखा, ओलियो की शाखा संस्कृति एवं सभ्यता का प्रतीक। देखिए यही गलत है, पहला ही गलत दे दिया गया है। आगे देखते हैं, कबूतर पक्षी शांति का प्रतीक, हाँ कबूतर पक्षी जो है शांति का प्रतीक है। उल्टा झंडा संकट का प्रतीक, हाँ यह भी सत्य है। सभी सुमेलित है, ये तो नहीं होगा, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। पूछ रहा था कौन सुमेलित नहीं है, यानी कौन सा गलत है, तो ऑप्शन नंबर ए गलत दिया गया है, option number A right answer. Next question 49 number, दिल्ली का मोती मस्जिद किस मुगल शासक के द्वारा बनवाया गया था? तो देखिए दिल्ली का मोती मस्जिद जो है यह औरंगजेब के द्वारा बनाया गया था। Option number B, sorry option number C right answer हो जाएगा, औरंगजेब के द्वारा दिल्ली का मोती मस्जिद बनाया गया था। Next question 50 number question, Warkari संप्रदाय की स्थापना किसने की? वारकरी संप्रदाय की स्थापना किसने की? राइट आंसर तुकाराम ने किया था। Option number B right answer. Warkari संप्रदाय की स्थापना तुकाराम ने की थी। Option number B right answer. साथियों हम लोग के यहाँ पर प्रैक्टिस सेट नंबर आज का कंप्लीट हो गया। ऐसे ही हम लोग डेली एक एक प्रैक्टिस सेट को कंप्लीट करते रहेंगे और आप लोग जो है टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा, क्योंकि देखिए टेलीग्राम पर हम आप लोगों को टोटल इसका जो भी ये स्मरणीय तथ्य दिए रहते हैं, टोटल ये पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम में फ्री उपलब्ध कराते हैं, ताकि आप लोग इसको रिवीजन करके अपने तैयारी को एक बार मजबूत फिर से कर सकते हैं। तो आज हम लोग ने देखा प्रैक्टिस सेट 11 को हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया आज के क्लास में। कल हम लोग मिलेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 12 के साथ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।